हेलो एवरीवन, कैसे हो आप? मैं anujkumar Singh Shiksha Dham से आज एक न्यू सब्जेक्ट के साथ आएंगे। सब्जेक्ट का नाम क्या है सर? MANAGEMENT ACCOUNT। ये थोड़ा सा कॉस्ट अकाउंट्स का मान के चलो एक एडवांस वर्जन मान लो एक तरीके से, ठीक है। इसके अंदर हम डिस्कस करते हैं क्या-क्या चैप्टर है और कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का आएगा। हालांकि ये जो syllabus है ये काफ़ी एक छोटा syllabus है, छोटा syllabus से इन द सेंस कि बहुत कम चैप्टर हैं। जैसे आप देखिए यहाँ पे फर्स्ट हमारा है, ये हर कहीं होता है जो कि एक थ्योरी का चैप्टर है। कितने नंबर का आएगा सर एग्जाम में? 15 मार्क्स। सेकंड चैप्टर है बजटिंग एंड बजटरी कंट्रोल, ये प्रैक्टिकल चैप्टर है और ये भी 15 मार्क्स का आपके एग्जाम में आएगा। Sir budgetary, budgeting and budgetary control क्या होता है? इसके अंदर हमें सिखाया जाता है किसी काम को करने से पहले उसका अंदाजा लगाना, उसे बजटरी कंट्रोल कहा जाता है। अच्छा सर, इसके बाद थर्ड है हमारा एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन मार्जिनल कॉस्टिंग से रिलेटेड है, ये हम इसकी बात करेंगे। ये भी हमारा एक अलग से यूनिट ही बनाया हुआ है, इसके अंदर से हमारा क्वेश्चन आएगा 15 मार्क्स का। अब मजे की बात आपकी यहाँ ये रहेगी कि जितने भी आपके चैप्टर्स हैं, जितने भी आपके टॉपिक्स हैं, यूनिट 5 यूनिट होते हैं, 5 यूनिट में से पूछा जाता है और यहाँ पे हर एक यूनिट में एक ही चैप्टर है। तो सो that इसलिए ये syllabus बहुत इजी है। हमें 4 चैप्टर करना है, पहला तो थ्योरी है, 4 चैप्टर करना है और ये syllabus खत्म हो जाएगा। लेकिन हाँ, टिपिकल और लेंदी और कंटेंट थोड़ा ज़्यादा रहेगा। इसके बाद हमारा है जो कि पहले हुआ करता था हमारा ये कॉस्ट अकाउंटिंग का पार्ट, वहां से हटा के, और MANAGEMENT ACCOUNT की था ही, लेकिन कॉस्ट अकाउंट से इसलिए हटा दिया गया क्योंकि आप MANAGEMENT ACCOUNT में पढ़ेंगे। और ये है हमारा मार्जिनल कॉस्टिंग, इसे हम मार्जिनल कॉस्टिंग कहते हैं वैसे, ठीक है। ये भी 15 मार्क्स का और बहुत हाईली इंपॉर्टेंट जो है, मैं उसके ऊपर आई मार्क कर रहा हूँ, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं सर। इसके बाद है एक रिस्पॉन्सिबिलिटी, छोटा सा चैप्टर है, ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, ये भी 15 मार्क्स का है। और एक सबसे बड़ा चैप्टर जो कि सबसे ट्रिकी भी मैं मानता हूं, हर किसी से पूछिएगा, एक है स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। वो मैंने यहाँ लिखा नहीं, मैंने अलग से बता दिया। ये 15 से 20 नंबर का वेटेज रखेगा स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। तो ये आपका छोटा सा syllabus है, 75 मार्क्स का आपका एग्जाम आना है, उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको यहाँ पे बताया है। ज़्यादा वीडियो लंबी करने की ज़रूरत नहीं थी। अब सर मटेरियल, स्टडी मटेरियल की बात कर लेते हैं। स्टडी मटेरियल में अगर मैं बुक की बात करूं तो आप ध्यान रखिएगा, बुक एक ही है जो पूरे du में चलता है, एम एन अरोड़ा।
एम एन अरोड़ा। बस आप ये देख लीजिए, जब लें तो लेटेस्ट बुक लीजिए ताकि आपको बेनिफिट मिले। वैसे कोई चेंजेस कभी भी नहीं होता, कोई अपडेशन, बस एग्जाम के क्वेश्चन अपडेट होते हैं और बाकी syllabus कभी नहीं बदलता इसका। तो बुक्स आपका हो गया एम एन अरोड़ा, और साथ के साथ हम बुक भी करेंगे और बुक के साथ हम क्या करेंगे, टेन ईयर भी स्टार्ट करेंगे। सर कब से स्टार्ट करोगे? जैसे आज की डेट देखें तो आज है क-, कल जन्माष्टमी है, यानी हम इस क्लास को संडे से स्टार्ट करने वाले हैं। सर संडे जो भी डेट आता है अपकमिंग संडे वाले दिन मैं स्टार्ट करूंगा। सर संडे जो भी डेट आता है ना उस डेट पे हम स्टार्ट कर लेंगे। सर संडे से स्टार्ट करेंगे, क्या रहेगा सारी चीज़ें क्या रहेगा, तो जितने बच्चे एप्लीकेशन पे हैं, देखिए एग्जाम में क्या आएगा नहीं आएगा वो धीरे धीरे एनालिसिस करेंगे, अभी मैंने syllabus बताया। तो आज से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर लेते हैं हम इसका। कुछ बच्चों ने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर लिया है। संडे से प्रॉपर बैच स्टार्ट हो जाएगा। Sunday morning nine M A M class रहेगी आपकी, नौ बजे सुबह क्लास रहेगी, ठीक है, मॉर्निंग नाइन ए एम। जो बच्चे यूट्यूब पे देख रहे हैं, यूट्यूब पे वीडियो अपलोड होंगी, आ, लेकिन यूट्यूब पे होता क्या है, काफ़ी डिले अपलोड होता है, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें कंटेंट वगैरह है। वो एप्लीकेशन पे लाइव क्लास होगी और लाइव क्लासेस आपकी nine A M. Sir timing क्या रखोगे? इसका टाइमिंग रहेगा हमारा टी टी एस में और सेवन पी एम, और मे भी पॉसिबिलिटी है कि मैं इसे सेवन ए एम कर दूं, क्योंकि जॉब वाले बच्चे होते हैं, कॉलेज वाले बच्चे, तो दोनों में से एक टाइम रहेगा सेवन पी एम। अभी फिलहाल सेवन पी एम है, ठीक है। मैं पहले बता दूं कि इसे सेवन ए एम कर सकता हूं मैं। पूरा syllabus अच्छे से करेंगे। कॉस्टिंग क्या है सर? कॉस्टिंग आप एप्लीकेशन पे जाइएगा, डिस्काउंट कूपन वगैरह अवेलेबल है, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा सारे कितने की कोर्सेस है। जो बच्चा लाइव लेना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और एक नॉमिनल, हमारा तो बहुत नॉमिनल चार्जेस रहता है, डिस्काउंट कूपन यूट्यूब वाले बच्चे जो भी देखना चाहे मैं सारी चीज़ें एक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा यूट्यूब के अंदर, ठीक है। और ये सारा का सारा हमारा है एक कंटेंट जो कि हम पढ़ेंगे। तो बस आपको यही बताना था इस वीडियो में। जब चैप्टर स्टार्ट होगा तो हम सारी बात करेंगे। Thank you so much. मिलते हैं हम संडे न्यू चैप्टर और बिल्कुल स्टार्टिंग से।